Welcome to my channel gardening with Sunita. ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और समर में यदि किसी प्लांट की रिपोर्टिंग करनी पड़ी तो बहुत ही डेंजरस बात होती है, लेकिन मुझे करना पड़ा। ये प्लांट को हर साल रिपोर्टिंग पसंद है, लेकिन मैंने नहीं किया था। लेकिन इतना ज़रूरी हो जाएगा रिपोर्टिंग, ये मैंने नहीं सोचा था। ये फ्लावरिंग करना बिल्कुल ही बंद कर दिया था और गर्मियों में फ्लावर की बहुत ही कम चॉइस होती है। और ये खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है यस्टरडे टुडे टुमॉरो। वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा। मैं बिना पौधों को तकलीफ पहुंचाए इसकी रिपोर्टिंग भी करूंगी और इसके बारे में आप लोगों को अपने अनुभव शेयर करूंगी। ये एक हवाई प्लांट है। इस प्लांट में एक ही प्लांट में तीन कलर के फ्लावर्स आते हैं। इसके फ्लावर बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं और खुशबू भी बहुत ही भीनी भीनी बहुत ही सुंदर होती है। मैंने इसे सिंपल से पॉटिंग मिक्स में रिपोर्टिंग कर दिया था, सैंड, सॉइल और काउडंग कंपोस्ट के साथ। तो लेकिन इस प्लांट में और भी कुछ चाहिए समर में फ्लावरिंग करने के लिए, तो मैं इसमें एक बैलेंस fertilizer भी दूंगी, जो आप लोगों को देखना है तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो इसके रूट बहुत ही रेशेदार होते हैं और इसका मतलब है कि इस प्लांट में हर साल आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी या मिट्टी देनी पड़ेगी। तो रेशेदार रूट होने की वजह से मैं इस प्लांट की ऊपर से कुड़ाई भी नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि इससे प्लांट के रूट डैमेज हो जाएंगे और ये गर्मियों में ही फ्लावरिंग करता है, तो इसके प्लांट ख़राब भी हो सकते हैं। तो मैं इसे बहुत ही सावधानी से इसे बड़े से पॉट देने वाली हूँ और आप देखती हूँ इसका रिज़ल्ट एक ही महीने में आपको आ जाएगा। और मैं इसका रिज़ल्ट भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि पौधे में क्या डेवलपमेंट हुई है। ये एक हार्डी प्लांट है और कटिंग से बहुत आसानी से लग जाते हैं और समर में ये फ्लावरिंग करता है और ये भी बहुत ही आश्चर्य की बात है। इसमें रूट बॉन्डिंग बहुत ज़्यादा होता है। मुझे ऐसा लगता है कि किसी प्लांट के रूट यदि फैल कर अच्छे से नहीं हो हो रहे हैं, ग्रो नहीं हो रहे हैं, तो उस प्लांट को बड़ा पॉट देना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं इसे फाइनल पॉट देने वाली हूँ। बारह इंच का सीमेंटेड पॉट है और मैं इसमें ही इसे लगाऊंगी और ये मेरा फाइनल पॉट होगा। और ये जो प्लांट है, ये यदि आप ज़मीन में लगाते हो तो इसमें भर भर कर बहुत अच्छे से फ्लावरिंग होती है। तो ये हमारा पॉट भी रेडी है और प्लांट भी रेडी है। कभी-कभी क्या होता है, हमारे प्लांट बहुत ज़्यादा हरे भरे लगते हैं, तो इस इसका मतलब है इसमें नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा हो गया था और इसके पत्ते ही हो रहे थे, पत्ते ही पत्ते। तो मैं इसमें एक बैलेंस fertilizer दे रही हूँ जो फास्फोरस रिच होगा। वो बनाने के लिए आपको मिट्टी लेनी है और आपको बनाना पील का सूखा हुआ पाउडर लेना है और मस्टर्ड केक का पाउडर लेना है और थोड़ी सी मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट भी मिला देती हूँ। और मेरे पास ड्राई सूखा हुआ गोबर की खाद है, वो भी मैं डाल दे रही हूँ, क्योंकि इससे इतने सारे मिट्टी इस बड़े से पॉट में मैं नहीं दूंगी, fertilizer मिलाकर इस पॉट को भरना चाहती हूँ। ये प्लांट को सेमी हार्डवुड कटिंग आप बहुत आसानी से लगा सकते हो और इसकी कटिंग लग सकते हैं। मैंने इस प्लांट को बहुत ही खोजने के बाद मिला है, लेकिन अब नर्सरी में आसानी से ये प्लांट मिल जाते हैं। और मैंने छोटे से एक से डेढ़ फुट का प्लांट मैंने लिया था डेढ़ सौ रुपये में और ऑर्डर देने के बाद मुझे मिली थी और अभी ये आसानी से पाए जाते हैं। लेकिन आप जब भी इस प्लांट को ख़रीदें, फूलों को देखकर ही ख़रीदें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रिपोर्टिंग करने का तो बेसिक वही फॉर्मूला है, लेकिन सावधान आप लोग इस बात को इग्नोर मत कीजिएगा कि इसके पहले जो प्लांटर में आपने प्लांट लगाया था उसके नीचे आप ठीकरी डाले थे, उसे निकालना ना भूलें, नहीं तो इसके रूट अच्छे से फिर से फैल नहीं पाएंगे और पौधे का दम घुटने लगेगा और ये फूल नहीं दे पाएंगे। तो जिस प्लांट में बहुत ज़्यादा एरियल रूट होते हैं उस प्लांट में आपको इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें मिट्टी और खाद आप भरपूर मात्रा में दें ताकि पौधे बहुत खुशी होकर वो बढ़ें। अब इसमें फ्लावरिंग लाने की पारी है तो प्लांट में, प्लांट को आप फ्लावर्स वाले झुंड में रखिए ताकि पॉलिनेशन हो पाए और अच्छे से इसमें फ्लावरिंग हो पाए।
अब मैं इस प्लांट में अच्छे से पूरे भर कर वाटरिंग कर दूंगी, पौधों को नहला भी दूंगी। तो ये मैंने रिपोर्टिंग कर दिया है। अब मैं इसे दो दिन बाद का रिज़ल्ट आपको दिखा रही हूँ। पौधे तो हरे भरे हैं, कोई शौक नहीं लगा है क्योंकि मैंने रूट बॉल खाली ही नहीं किया था, मिट्टी से अलग नहीं किया था। और मुझे लग रहा है कि पौधे बहुत अच्छे से चल जाएंगे और फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। अब चलिए तीन चार दिन के बाद का रिज़ल्ट भी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए तीन चार दिन के बाद का रिज़ल्ट है और मैं बहुत खुश हूँ कि इसमें एक दो कलियाँ भी मुझे नज़र आ गई है और अभी ये समर में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। तो ये रही मेरी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। Happy gardening. Thank you.